नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब बेहतर हो गया और पढ़ाई लिखाई भी बेहतर चल रहा होगा मस्ती के साथ। तो सबसे पहले तो आप सभी लोगों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ। माता रानी आप सभी लोगों की इच्छाएँ जल्द से जल्द पूरी करें, सभी को जल्द से जल्द जॉब मिल जाए, ताकि सभी लोग, काफी लोग तो इस इंतजार में बैठे हुए हैं कि जॉब लग जाए तो शादी कर लें, ठीक है। तो हो जाएगा, वो भी इच्छाएँ पूरी हो जाएँगी। माता रानी पे भरोसा रखिए, ऊपर वाले सब सही समय पे दे देते हैं, ठीक है। तो इसलिए ज्यादा टेंशन नहीं लेना, मस्ती के साथ पढ़ाई करते रहना है। आज आप देख पा रहे हो कि हम पढ़ाने के लिए नहीं आए हुए हैं, कुछ बातचीत करना था जो कि जरूरी था, इसलिए हम वीडियो बना रहे हैं। और वहां पे हम हैं भी नहीं, सेटअप पूरा आप देख पा रहे होंगे, नया सेटअप में दिख रहा होगा, नए तरह से वीडियो दिख रहा होगा, तो कुछ अलग ही बातें थी जिसके कारण हम यहाँ से भी वीडियो बनाना उचित समझे। तो कुछ बातें करनी है आपसे। सबसे पहले तो हम आपसे क्षमा चाहते हैं कि पिछला इस सप्ताह हम आपको पढ़ा नहीं पाए, आपका क्लास सही ढंग से नहीं चल पाया क्योंकि स्वास्थ्य सही नहीं था, लेकिन अब लगभग लगभग सही हो चुके हैं। अब हम बहुत जल्द कम बैक करेंगे और अटैक मोड में करेंगे। उसके बारे में हम लास्ट में बात करेंगे कि आपके लिए हम क्या लेकर के आ रहे हैं, बहुत ही बेहतरीन चीजें लेकर के आ रहे हैं आने वाले सप्ताह में, और वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद रहेगा। सबसे पहले हम बात करेंगे कुछ बातों पे जो कि BARC का जिनका एग्जाम देना है उनके लिए कुछ मुद्दा है, जो कि हम बच्चे हमारे पास लगातार मैसेज किए और फोन किए, तो हमको लगा कि कहीं ना कहीं समस्या सबके साथ आ रही होगी, तो आपके साथ शेयर करें हम। उससे पहले हम आपको बता दें कि ईजी वे का ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों बैच 12 दिसंबर से आ रहा है। इस बार जो आपका मैथ का कंटेंट होगा वो एसएससी सीजीएल को टारगेट करके कंटेंट तैयार किया जा रहा है, क्योंकि अब इस इजी वे अटैक मोड पे आ चुका है। इजी वे का जो ऑफलाइन क्लासरूम है वो भी हाइब्रिड तैयार हो चुका है, बहुत ही जबरदस्त क्लासरूम। अभी तक आप लोग जो देखे हैं वो क्लासरूम अब नहीं रहेगा, हाइब्रिड क्लासरूम तैयार हो रहा है बहुत ही बेहतरीन तरीके से, और जो कंटेंट है वो, वो भी बहुत ही हाईली अपडेटेड है, हर चीज को अपडेट किया जा रहा है। सीजीएल को टारगेट करके मैथ लेकर के अब हम चलेंगे। अभी तक हम सीजीएल को टारगेट करके नहीं चल रहे थे, क्योंकि होता क्या था कि सीजीएल का हम लोग बैच लाते नहीं थे, तो भाई सीजीएल वाले हैं नहीं तो फिर सीजीएल का क्वेश्चन उतना करवाना क्यों है, तो इसीलिए हम सीजीएल का क्वेश्चन नहीं लेकर के आते थे। मैक्सिमम बहुत सारा क्वेश्चन होता भी था जो आसान होता था, लेकिन टफ क्वेश्चन हम नहीं लेके आते थे। लेकिन इस बार जो कंटेंट तैयार करवा रहे हैं, लगातार रात दिन काम चल रहा है कंटेंट पे, तो आपको एकदम अपडेटेड शीट रहेगा और सब क्वेश्चन आपका एसएससी सीजीएल मेंस तक का टारगेट करके हम तैयार करवाएं, क्योंकि एक बार पढ़े तो आपका सीजीएल भी देना है तो दे दो भाई, कोई दिक्कत नहीं है, निकल जाएगा। मैथ का टेंशन नहीं रहेगा, रीजनिंग का टेंशन नहीं रहेगा। दूसरा बात हम BARC वालों के लिए करना चाहेंगे कि BARC वाले जो भी हैं भाई वो थोड़ा सा धैर्य रख लो, ठीक है। जिस तरह से उफान मचाए हुए हो वो बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि गाड़ी अगर तेज चलती है तो एक्सीडेंट होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। BARC वालों के साथ पहला समस्या हम देखे हैं कि वो परेशान हो रहे हैं कि क्वेश्चन का लेवल क्या रहेगा। भाई डीआरडीओ के टाइम भी तुम लोग बात नहीं माने थे, निकला नहीं, फिर बाद में बोले कि आप जो बोलते हैं वही होता है, फिर से हम जो बोल रहे हैं वही होगा, तो ऐसा नहीं है कि हम भगवान हैं, ठीक है, भगवान नहीं है, हम अनुभव बताते हैं। क्योंकि अनुभव इसलिए हमको, क्योंकि इतना ज्यादा हम भी पेपर दिए और इतना ज्यादा जगह पे क्रैक किए हुए हैं कि कहीं ना कहीं अनुभव हो चुका है कि पेपर का लेवल कहाँ से लेके जाएगा।
अभी आप लोग देखे होंगे कि बीपीएससी का जो टीचर वाला था उसमें भी रिज़ल्ट आया फाइनल, कहीं और जगह समस्तीपुर में ज्वाइन दिया हुआ था, लेकिन हमने गया नहीं क्योंकि हमको जाना नहीं है। आप लोग सोचते होंगे कि निकालते क्यों हैं, तो निकालते इसलिए हैं कि किसी कोई कोई कह देता है कि तुमसे निकलेगा नहीं, तो निकाल के देना पड़ता है कि भाई देख लो निकाल लिए हैं, लेकिन करना नहीं है क्योंकि हमको करना ही कुछ और है, ठीक है। तो उस बातों को बाद में बात ही करेंगे, पहले आते हैं मुद्दों पे। तो पहला बात कि इधर उधर का सेट मार करके जो रात दिन परेशान हो बंद कर दो आज से, नहीं तो एग्ज़ाम में पक्का फंसोगे। जो क्वेश्चन कर चुके हो, जो करवाए हैं, उसको प्रैक्टिस करो रात दिन एक करके, उससे ऊपर BARC का लेवल नहीं लेके जा सकता, इस बात की गारंटी कर रहे हैं। जहाँ से तुम सेट मार रहे हो एसएससी के लिए है, और वो एसएससी का क्वेश्चन डाल के रखे हुए हैं, उनके पास BARC का क्वेश्चन नहीं है, वो BARC का लेवल नहीं जानते हैं, और एसएससी का क्वेश्चन डाल दे रहे हैं BARC में, तो भाई उनसे भी कहना चाहेंगे कि ऐसा ना करें, इससे बच्चे परेशान होते हैं। सीजीएल मेंस का क्वेश्चन BARC में नहीं डाल देगा, ठीक है। तो सीजीएल मेंस का जो क्वेश्चन BARC में डाल करके और बच्चों को बेवकूफ बना रहे हो कि हमारा सेट ऐसा है, बच्चे उसमें फंसेंगे तो हमारा कोर्स खरीद लें, तो ऐसा नहीं होता है भाई। जो लेवल है चीजों का, हकीकत बताओ कि क्या लेवल है, उसी टाइप का आप सेट से करो। और बच्चे से भी कहेंगे कि आप इधर उधर का सेट मार के अब लास्ट टाइम पे परेशान ना रहो, सेट वही अटेम्प्ट करो जो पहले से कर चुके हो। अगर नहीं किए हो तो अब छोड़ दो, अब कोई फायदा नहीं होने वाला है, चीजों को रिवीजन करो। और नहीं तो अगर सेट मार रहे हो तो जो पीछे का सेट लगा चुके हो वही लगाओ बार बार, वही फायदेमंद रहेगा। दूसरा बात, पढ़ाई को एक समय सेट करके करें, बहुत ज्यादा उफान न मचाएँ। जो आप लोग रात रात भर और रात दिन एक करके रखे हो, एग्जाम के दिन पछताओगे बहुत ज्यादा। उसके पीछे रीजन क्या है कि अब आप लोग एक चौबीस घंटा में सोचते हो कि पूरा का पूरा मैथ कंप्लीट कर ले, तो जो कि संभव नहीं है। तो जो चीजें पढ़ चुके हो उसको अच्छे से रिवीजन करो, एक सही समय पे नींद को पूरा करो। नींद पूरा होना अभी बहुत जरूरी है, क्योंकि लास्ट टाइम पे दिमाग सही काम नहीं किया ना तो आता हुआ पेपर छोड़ के आना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि बहुत चीज बहुत बार ऐसा देखते हैं आप लोग कि चीजें आ रही थी लेकिन गलती हो रहा था बार बार, तो इसके लिए प्रॉपर आपका माइंड काम ना कर पाना, और माइंड कब काम करेगा जब वो हेल्दी रहेगा, ठीक है। तो इसलिए अच्छा नींद लें, छह घंटे का कम से कम, और बाकी समय पढ़ाई करें अच्छे से, ठीक है। तीसरा बात आपसे हम यही कहेंगे कि नया चीजों पढ़ने के चक्कर में ना रहे, क्योंकि अगर इस पाँच दिनों में आप नया चीज पढ़ भी लेते हैं तो एग्जाम के दिन आप भूल जाएँगे, इस बात की हंड्रेड परसेंट गारंटी है, मेरा अनुभव है। तो जो पढ़ चुके हैं उसको रिवीजन करें कि उससे बाहर आएगा तो छूटेगा, नहीं तो इसमें से तो नहीं छूटेगा, ठीक है। चौथा चीज आपसे कहना चाहेंगे बस इतना ही कि थोड़ा सा योगा मेडिटेशन जरूर करें। अगर कुछ भी ना कर पाए तो कम से कम खुला छत पे बैठ के अनुलोम विलोम कर लें, <coughs> सांस ले लें, सांस को अच्छे से लें, छोड़ें दस पंद्रह मिनट, ताकि आपको बॉडी को और माइंड को शुद्ध ऑक्सीजन मिल पाए।
जिससे आपका माइंड सही रहे, हेल्थ सही रहे। क्योंकि अभी देख पा रहे हैं कि माइंड सही है भी लेकिन हेल्थ सही नहीं है तो पढ़ा नहीं पा रहे हैं, तो क्या फायदा, कोई फायदा नहीं है। तो इसीलिए हेल्थ भी बहुत जरूरी है, लास्ट टाइम पे बिगड़ जाएगा, सारा किया धरा यहीं रह जाएगा। तो इन बातों को आप ध्यान रखें। उसके बाद हम बात कर ले कि हम क्या करने वाले हैं। तो हम आपके लिए बता दें कि जो अभी तक BARC का जो सेट कर रहे थे हम लोग, अब सेट नहीं सुपर सेट करेंगे। सुपर सेट का मतलब ये रहेगा कि एक सेट में आपका 40 से 45 क्वेश्चन रहेगा, 40 से 45 क्वेश्चन। रात में आपका पीडीएफ अपलोड हो जाएगा। आपका काम रहेगा कि आप उसको सॉल्व करके क्लास में Easyway Global चैनल पे मंगलवार से सुबह सुबह में 9 बजे आप आओगे। आप भी अटैक मोड में रहोगे, हम भी अटैक मोड में रहेंगे, क्योंकि आप क्वेश्चन को पहले से कर चुके होगे। अब बस आप क्लास इसलिए ज्वाइन करोगे ताकि मेरा अप्रोच देखोगे कि एग्जाम का क्या अप्रोच होता है, एग्जाम में क्या अप्रोच होना चाहिए। तो हम उस 40 से 45 क्वेश्चन को कोशिश करेंगे कि आधे घंटे से 40 मिनट के अंदर हम निपटा देंगे। उसमें हम बेसिक नहीं बता पाएंगे, उसके लिए क्षमा भी चाहते हैं जिनको जिनको बेसिक जानना है, क्योंकि अब बेसिक बताने का टाइम नहीं। अगर बेसिक से पढ़ना है तो Easyway S R O पे नया टॉपिक स्टार्ट होने वाला है, आप लोग बताना कौन सा टॉपिक स्टार्ट किया जाए, तो उसमें बेसिक से क्लास चल रही है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो सुपर सेट आपका स्टार्ट होगा, सुपर सेट आप ज्वाइन करें और सुपर सेट को बेहतर ढंग से करेंगे हम लोग। 45-45 क्वेश्चन का सेट रहेगा। Easyway एप्लीकेशन पे पीडीएफ अपलोड करेंगे हम, डेली रात में कर दिया करेंगे। आप लोग सुबह तक से क्वेश्चन को सॉल्व करके और क्लास में ज्वाइन करोगे, ठीक है, और अटैक मोड में रहोगे और देखोगे कि एग्जाम का क्या अप्रोच होता है, कैसे अटैक मोड में अप्रोच किया जाता है। ठीक है, तो Easyway एप्लीकेशन जो है वहां पे सर्च करोगे तो दो एप्लीकेशन आएगा, एक Easyway Global और एक Easyway। तो Easyway को डाउनलोड करना है, Easyway Global को अभी उस पर नहीं है चीजें, Easyway पे है। आने वाले दिनों में Easyway Global पे सारी चीजें आपको मिलेगी, ठीक है, लेकिन अभी फिलहाल Easyway पे है। तो Easyway पे ऊपर आप जाएंगे, तीन लाइन मिलेगा, नंबर डाल के ओपन करेंगे, उसके बाद तीन लाइन ऊपर में मिलेगा, इस प्रकार से ऐसे तीन लाइन मिलेगा और तीन लाइन पे क्लिक करेंगे तो स्टडी मटेरियल आएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे BARC न्यू प्रैक्टिस सेट, उसको क्लिक करेंगे तो सोमवार के शाम शाम तक हम पीडीएफ अपलोड कर दे, कर देंगे। यहाँ पे भी बैठे हुए तो ऐसा नहीं है कि हम सो रहे हैं या कुछ कर रहे हैं, अभी हम लगातार सुबह से बैठ के सेट ही बना रहे थे, आप लोग का क्वेश्चन ही तैयार कर रहे थे, ठीक है। तो हम भी रात दिन एक करके लगे हुए हैं आप लोग के लिए, बस आप लोग लगिए और सही ढंग से लगिए। कहा जाता है ना कि हार्डवर्क अगर करने से, मेहनत करने से अगर चीजें आसान हो जाती तो सबसे ज्यादा अमीर और सबसे ज्यादा खुश खुश तो मजदूर होता है, लेकिन ऐसा नहीं है, चीजों को स्मार्ट तरीके से करना पड़ेगा। तो इस लास्ट टाइम में एक स्मार्ट तरीके से क्या करना है वो हमने आपको बता दिया, उसको आप अमल करें और ज्यादा हाइपर ना हो, ठीक है, पैनिक ना हो, आराम से चीजों को पढ़े, जो पढ़ाया गया उससे बाहर नहीं जाएगा। डीआरडीओ के टाइम भी आपका यही हुआ था, वही चीजें हुआ, एक क्वेश्चन बाहर नहीं गया, फिर इस बार वही होगा, ठीक है ना। तो आराम से पढ़ो और आराम से मस्ती के साथ एंजॉय करो। दीपावली है, थोड़ा बहुत एंजॉय भी कर लेना, ठीक है ना। मिलते हैं दीपावली के बाद मंगलवार को Easyway Global चैनल पे सुबह में नौ बजे से, ठीक है, सुपर सेट लेकर के। सोमवार को रात रात तक आपका पीडीएफ अपलोड हो जाएगा सॉल्व करके। मंगलवार को सुबह में नौ बजे आएंगे आप। अब दूसरा बात हम बात करें कि महामैराथन क्या होगा, क्या करना है महामैराथन का। तो महामैराथन का कर लेंगे तो भी ठीक है, अगर नहीं भी कर पाए तो सुपर सेट जो कर रहे हैं आप बहुत ही बेहतरीन चीज है, क्योंकि जो सुपर सेट हमने तैयार किया हर टॉपिक से कम से कम दो दो क्वेश्चन डाला है। और आप देखेंगे कि जब चार पांच सेट सॉल्व होगा तो ऐसा दिखेगा कि परसेंटेज का पूरा का पूरा टाइप आपने सॉल्व कर लिया, क्योंकि परसेंटेज में दस बारह टाइप है तो पांच सेट अगर सॉल्व करेंगे तो हर टाइप का हर सेट में दो दो क्वेश्चन मिलेगा, तो आपका पूरा का पूरा परसेंटेज रिवीजन हो जाएगा। प्रॉफिट एंड लॉस वैसे ही है, मेंसुरेशन वैसे ही, मेंसुरेशन का भी आप देखेंगे कि पांच सेट लगा लिए तो आपका करीब करीब मैक्सिमम फार्मूला रिवीजन हो गया। थ्री डी का भी वही चीज है। तो उस तरीके से अभी हम बैठ के सुबह से क्वेश्चन सेट कर रहे थे, ठीक है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से। तो उसको आप कीजिए, एंजॉय कीजिए मस्ती के साथ, ठीक है। और उसको लेकर के आते हैं महामैराथन। आप लोग बताइएगा अगर स्वास्थ्य ठीक हो गया तो एक महामैराथन करने का हमने भी सोचा है, कम से कम जो कि छह से सात घंटे का होगा, सात आठ घंटे का, जो लगातार आप बने रह सकते हैं। तो किस दिन बने रह सकते हैं वो जरूर कमेंट करके बताइएगा। एक महामैराथन हम लेंगे तो अभी कुछ दिन बाद, कल परसों में तो नहीं लेंगे, ठीक है ना, लेकिन एक महामैराथन लेंगे। लंबी क्लास होगी तो महामैराथन आएगा आप लोग के डिमांड पे, ठीक है ना। लेकिन लास्ट तक बने रहना है तभी कमेंट करना, अगर लास्ट तक बने नहीं रह सकते हो तो मत कमेंट करना भाई, ठीक है, क्योंकि सर को लगा दो और खुद निकल लो, बाद में पढ़ लेंगे तो ऐसा नहीं चलेगा, हम भी निकल लेंगे, ठीक है ना, तो ऐसा मत करना। मिलते हैं फिर एक नई जानकारी के साथ, तब तक आप लोग इतना करें, ठीक है ना, चीजों को समझें, सीरियसली लें, नहीं तो पछताएंगे, ठीक है। तो अभी के लिए इतने ही रखते हैं, thank you.